यो वाट्स आप गाइस कैसे आपसे भी लोग वालकम बैक टू अनेधर गेमप्ले वीडियो तो गाइस आज हम लोग के लिए जा रहे हैं कार्ड डिटेलिंग सिम्यूलेटर आप लोग भी सोच रहेंगे भाई यह बंदा कैसी आड़ी टेली गेम्स लेकर आते रहता है लेकि से आपको भी आने वाला है लेट्स को फिर देरिक इस बात की जल्ली से गेम को स्टार्ट करते हैं और एक चीज़ गाइस मैं आपको बताना भूल गया कि यह गेम थोड़ा बहुत स्टोरी बेस्ट गेम होने वाला है फिलाल अब यह कट सें दिखाया जा रहा है जिसमें साम नहीं वाली है लड़की बागी कुछ एनिमें जैसी फिल आ रही है लेट्स को यह रेड़ वाली कार जीच चुके है यहां पर भी कुछ माफिया आ गया है और उन्होंने शायद से वह चीन लिया है या फिर रेड़ वाली कार इनी की थी इन्होंने अपना और ले जाकर एक से बंदी को दी दिया और उस बंदे ने वो अवोड लाके यहां रख दिया और उसका मोबाइल फोन नीचे गिर गया यह क्या स्टोरी चल रहे है कुछ भी समन्न नहीं आ रहा वाई फाइनली हम लोग गेम में आ चुके हैं पहले यार इस गेम का म्यूजिक बंद करो पता चला कॉपी राइट ही आजए अपनी पूरी वीडियो पे चल तेरी निकले हां से और राइट गाइस तो यह अपना गेराज जहां पर शायद से हम लोग कार को मोडिफाइ करने वाले हैं और साफ सफाई करने वाले गाड़ी की यह तो वही अवोड है ना जो उस माफिया ने एक लड़की को दिया था और उसने यहां पर लाके रखा भाई अभी मैं पूरी के कार्ड डिटेलर है हाँ वह माफिया ने हमें अपनी गाड़ी दियोगी मोडिफिकेशन के लिए हमने उसकी गाड़ी मोडिफाय करी और मोडिफिकेशन के बाद वोस टॉर्नमेंट को जीता तो उसने अपना अवर्ड रिस्पेक्फुली लाकर हमें दे दिया बहुत अच कंपनी है तॉस पर खड़े हो सकते ठीक है यह भी काफी जीता बड़ी है अपना यह जो गिरा जाना है सची में काफी जादा बड़ी है एक बार ही आप लोग इस साइट पे देखो एक कार तो हम लोग यहां पर खड़ी कर सकते हैं बट बाई चांस कोई अच्छी लक्शिर करने वाले है एकदम माश शोपीस के लिए और इधर काफी साथी लाइट सो गया भी लेगे तो कार अच्छे से एकदम ग्लो जाएगी जल्दी से जल्दी बिक जाएगी हाँ चायद हम लोग इसमें इसा कर सकते हैं पुरानी कार को लाकर इसमें डिटेल करके बेज सकते हैं पता है इसमें की चाड़ा लगा है या फिर पेंट उतर गया है इतनी जादा गंदी है सब कुछ सभी से समझ भी नहीं आ रहा है बागी हाँ आपने पास बहुत सारे अच्छे टूल्स हैं एक से दो शेल्फ पेंट के पड़े हैं यहाँ पर वो सारे टूल्स हैं स्प्रे व को ओपन कर सकते हैं और यह क्या पड़ा हुआ है बोडी वर्क वाश किट ओ तो अभी मुझे इन किट्स को यूज करना है गाड़ी साफ करने के लिए यह किट मैंने उठा लिया है मुझे यहां पर आना है ठीक है तो अभी मैं अपना प्रेस ओके तो मुर को इस तरीके से प पूरी की पूरी गाड़ी पेक तो मस्त जाग डाल दे रहे हैं पूरा फोम से से कवर कर दे वाव अब बस मुझे चेक करने के आखिर का रहे है कितना ज्यादा स्मूथ है वाई लेट्स गो थोड़ी बहुत पावर बहुत स्मूलेटर वाली याद आ रही है ना बस उसमें कि हमेशा बस पानी से ही सफाई होती थी इसमें कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें जो कि रियल में भी कार वाश करने के लिए चाहिए होती है यह गाड़ी का एक्चुल कलर ब्लू ही है ना हाँ ब्लू है ब्लू है ब्लैक नहीं है मुझे लगा था पता नहीं गंदी बंदी और अर्प सारी की सारी गाड़ी चारो त्रफ से इस गाड़ी को फोल से इसर गया हाई भाई इशा मैं ज्याए कर सकता हूं कि इस कर दीछाए है तो अबी ना फिलाव मैं अपनी गाड़ी को चारो तरफ करूँ चैज़े φोंड मैं ले शाकर सब्सक्टाम मैं error वाश करना होगा और वाश करने के लिए में चीए होगा प्रेशर वाशर लेट्सकों इसे बाहर निकालते हैं अदर्वाइस मैं देर करूंगा तो सारा का सारा फोम अपने आप धीरे धीरे देखो ना नीचे आ रहा है तो बस मुझे पानी वाण ओ वेट तो गाड़ यहां प कंपनी में को समझ में को लगता है BMW है क्योंकि आगे से थोड़ी बहुत BMW जैसी लग रही थी बट नहीं है लेट्स को BMW जैसी मान के से साफ कर लेते हैं काफी जदा मजा आ रहा है एकदम क्लीन करने में जैसे हम लोग पावर वाश मतलब इस केम से अल्यागी सैटिसफेक्श पता नहीं क्या इसको मैंने अच्छे से वाश कर दिया टायर पर टायर पर टायर वास तो क्या ही धुलाई हो गया तेरी कमरा उम्रा भी साफ कर सकते हैं पानी इतनी जल्दी सूप कैसे जा रहा है चलो इधर तो मान लिए इधर अपना फुल एकदम सिस्टम बना हुए ड्र कपड़ा नहीं मारें और कपडे में मजा नहीं आता यार फीरा से इस तरीके से अलग मजा आ रहा है सफाई करने में और राइट गाइस तो फाइनली मैंने इस पूरी की पूरी कार को अच्छे से वाश कर दिया जो फोर्म लगा था सारी की सारी ड़स्त हटी और पानी के थ और मैं इस क्लोथ का यूज करके इसे अच्छे से पूरा से पोच के सुखा भी सकता हूं यूंकि रेल लाइफ में आपने देखा हूँ जब इसे अपने आप सूकती है जब पानी से चिपका रहते तो वहां पर भी थोड़ी हो डस आ जाती है और वेट यह कपड़ा वापिस क इतनी भी जादा रेलिस्टिक मत करो यार मतलब कपड़ा जो गीला हो गया उसको वापिस नीचे और के लाना है साफ करने के लिए वैसे मैं चारो तरफ से ना अच्छे से जाके सफाई कर सकता हूं जैसे कि यहां पर नीचे आकी कर दी एंड अभी राइट साइड में थोड मज़ा नहीं आ रहा बाकी अपना यह जो वापिस से पूरा गीला हो चुका है इसको दुबार से नीचे उड़के यहां पर साफ करते हैं और फाइनली पूरी की पूरी गाड़ी मैंने अच्छे से वाश करके ड्राय भी कर डाली है और शायद से अभी कोई एरिया नहीं रह कर दे है मतलब अभी इस पूरी की पूरी कार पर कहीं पर एक बूंद भी नहीं रह गई होगी जैसे यहां पर पड़े इसको भी साफ कर देते हैं बड़ मुझे नहीं समझा रहा कि आखिर कार यह जो अंदर वाले है यह पूरी विंडो अभी मुझे पता नहीं थोड़ी ब तो मुझे यह यूस करना था विंडो क्लीन करने के लिए मुझे इस तरीके से स्प्रे करना है और उसके बाद इस पर कप्ड़ा माना हो ठीक ठीक लेट्स को तो यह आया स्प्रे गाड़ी के ऊपर मैं कैसे जाओंगा ओके ऊपर जाने की जरुत नहीं बस मुझे यहां पर क्लिक करना है और अच्छे तरीके से चारो तरफ मेरे को स्प्रे डालते जाना है मैं थोड़ा ज्यादा तो नहीं यूस करना पता चल जाए खतम हो गया फिर हमें इसके एक्स्ट्रा पैसे देने प्रट रहे हैं अब मुझे यहां पर अच्छे से इस क्लोथ को मार के चमकान और अभी आप लोग देख सकते हो मैं कैसे इसके उस पार अच्छे से देख पा रहा हूँ पहले तक लीन नहीं था वट अभी पूरा चमक चुका है अभी अपनी गाड़ी कहीं से भी गंदी नहीं रह गी है मींस इंटीर रह गया है उसके लिए मुझे इंटीर वाली के टी ओ लेट्स को तो शायद से मुझे यह वैक्यूम क्लीनर है या फिर कुछ तो है यह यूज करके इसे पूरा निकाल के बाहर साफ करना है तो फटा फट से भी हम लोग चलते हैं इसके अंदर आगे को बैठ गया है मैं रुखो मुझे से साफ करना है साफ करने के लिए यह ओके यह काम तो तुमारा वाई एकदम फुल स्पीड में कर देगा और फाइनली मैंने पुरी के पुरी सीट को अच्छे से स्प्रे कर दिया है अब मुझे इसको इस तरीके से साफ कर और नहीं पहले मिलको इसके पास जाना है थोड़ा सा अब करते हैं यह भाई यह वो जादा साफ नहीं हो सकती यार बाकि यह पता करना कहां से गंदी रह गई है अभी तो फिलाल इसमें कहीं से भी नहीं शोव रहा कि कहीं से गंदी हो ओके क्या मस्ट इंटीरियर है वाई इस एक सीट साफ होते ही पूरी चमक आगे चल वाई अब तेरी वाली बारी पहले डा जालने के बाद मुझे इस वैक्यूम क्लीनर से सारा स्प्रे को निकाल लेना है चलो भाई सब कुछ हो गया मुझे कुछ जादा करने के जरूत है नहीं वेट अच्छा यह सब भी मुझे भी साफ करने होंगे इसको किस तरीके से साफ कर सकता हूँ शाइद से से वही तरीका है और गाड़ी का बूट भी एक दमचे से क्लीन हो गया है अभी शाय से मुझे बॉनट करना है गया नहीं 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 यह जो नीचे लेक वाले पैट्स होते हैं यह मुझे करने होंगे और क्या मजा है एक बार आप लोग दूबार देखो इस बार मैं कुछ भी स्किपनी क करने वाला हूं जैसे मालनों यहां पर यह डाला चैसे स्प्रे और अभी देखने इनकी लूग कैसी थी और कैसी हो जाएगी एक सेकिन बस इधर का रहे गया था पार लेट्स को सब डैन है चेक कर लेते हैं ओके भाई अभी गाड़ी पूरी ओके हो चुके मुझे लगता है इस कार में कोई भी कमी रह गई है करना अभी मुझे यहां पर जाना है यह चुब है को शोर मचा रहा है ओके हम लोग शायद से अपनी गाड़ी को लेकर दूसरी जगह आ चुके हैं यहां से बाहर ले जाने के इस गाड़ी को यह ताला एक सिकिन यह क्या चल रहा है इसके 2 कुड़ी कट सीन्स काफी अजीब हैं ब्रीकिंग न्यूस स्रीट फ्रेडिंग रोड़ क्लोस्ट यह क्या हो रहा है भाई हेलो मुझे कुछ अभी अपने गिराज में पानी भरता हुआ नजर आ रहा है एक सिकिंड यह हमारे साथ कुछ तो नुकसान हो रहा है वेट कोई आ पर किसलिए मैं मुझे कुछ खास समझ नहीं आ रहा है यह गेम के कट सीन्स में हलका फुल का ही समझ आता है अभी मैं शाद से किसी एक दूसरी जगह पर आ चुका हूँ और हमारे गिराज वगेरा में पानी पता नहीं कैसे भर रहा है अभी मुझे क्या करना है जॉन जॉन पहले एकसेट कर लो मैं पढ़ू ना I don't have time for cleaning and washing the car ओके ठीक है मैं पढ़नी पाइस की गाड़ी यहां पर पहुच चुके प्लेस कार लेट्स को गाड़ी यहां पर आ चुकी है अभी क्या मुझे इसकी भी गाड़ी साफ करने होगी वह कुछ ना कुछ तो related होगा इससे क्य परचेस था bodywork washing kit अचा अपनी जो bodywork kit थी वह सारी रहेगी तो यहां पर आगे खरीदनी होगी तो first step kit 1 खरीदनी है मुझे kit 1 ले ले लेते हैं buy and इसको रख देते हैं यहां पे use tools to wash the car ठीक है तो अभी हमें यह pubg की डासिया वाश करनी होगी let's go तो यहां पर पढ़े अपन गाड़ी को इतनी खास भी नहीं है जो मैं इसे तमीज से साफ करूंगा तो अभी मैंने चारो तरफ अच्छे से form डाल के इस गाड़ी को cover कर दिया है बट मुझे ना कसम से एक चीज नहीं समझा रही कि आखिर यह वाला जो टायर है मैं इस पर क्यों नहीं वाव हो गया थोड़ा सा physics हो रही है वो नीचे गिर रहा है इसलिए बागी ठीक है अभी गाड़ी पूरी अच्छे से cover हो चुकिए अभी मुझे एक बड़ी कपड़ा मार के देखो क्या होता है कुछ पता नहीं गंदा ही रह जाएगा मेरे को ऐसा लग रहा चेक करूं नहीं कपड़े स अभी हो सकता साफ लेकिन अभी मुझे पानी से करना है तो पानी से करते हैं वाकि फोम नीचे गिरता हुआ कितना ज्यादा बढ़िया लग रहा है यार फ्रांट साइड गाड़ी की पूरी की पूरी चमका दी है मैंने और ये काफी मस्त लग रही है वैसे ना देखो washing का ए वाली बात नहीं है गाड़ी पूरी की पूरी वाश कर दी है सिर्फ और सिर्फ यहां पर जो रेम से इसके अंदर थोड़ा बहुत यह सोप मींस फोम रहे गया है उसको फड़ा फट से हटा देते हैं लेट्स को गाड़ी पूरी कंप्लेटली वाश हो चुकिए अब इसे ड डाला था अभी इसे साफ करके देखते हैं हाँ नहीं यार यह बहुत बड़ी गलती करती हो जो कि मुझे अब समझा रही है यह सारा एरिया ना मतलब ऐसा है कि यहां पर मुझे दो दो बार सफाई करनी पड़ेगी और जैसी अभी ग्रीन हुआ ना और जब तक ग्रीन नही है तब तक मुझे करना पड़ेगा या इस अब यह क्लीप अपसी यह चैनल चाहिं हो झाल ए जैसे कि बने लानेहि बेन। तो यहां पर मुझे दुबारा से फोम डालना होगा अब यह पार्ट ग्रीन हो गया यानि मैं इस पर पाने डालके बस मुझे फोम हटाने और खपना मारना है तो कुछ इस टाइप का सीन था वाव कुछ जादा ही अच्छे से बनाया है इस गेम को आखिर भाई कार में एक एक डिटेल जो में देनी है इसलिए अच्छे से सफाई कर नहीं होगी और राइट तो भी मैंने इस कार को चारो तरफ से अच्छे से एकदम चमका दिया है अब मुझे क्या करना है मुझे कोई आडिया नहीं क्या मैं इस गाड़ी को ड्राइब कर सकता हूं वह तो चला मैं गा अबान खरीदना होगा बट में स्टोर को अक्सेस नहीं कर पा रहा हूं भाई मैंने बुरी गाड़ी साफ कर दिया मुझे वागे क्या करना है और ऐसे भी यह इस केम का एक प्रोलूक था जो कि शायद यहीं परेंड होना था और इसके बाद पूरी यह स्टोरी लाइन कंट में जाके जरूर बताना कि क्या आपको यह गेम अच्छी लगी और हमें से कॉंटेन्यू करना चाहिए या फर नहीं बाकि आज के से वीडियो में इतना ही मिलता एक लिए वीडियो में तब तक के लिए गुड बाई झाल